हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है राधा का घर और यहाँ भी सुबह का टाइम है। राधा और श्याम यहाँ पर सो रहे हैं और यहाँ पर सो रहे हैं श्याम के पापा। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। और फिर तभी शरारती श्याम जाग जाता है <laughs> और फिर अकेले ही वहीं से जाने लगता है। अरे ये क्या, श्याम रुक क्यों गया? ये क्या करना चाहता है श्याम? <laughs> श्याम तुम क्या कर रहे हो, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है। और फिर यहाँ पर श्याम तकिए के साथ कुछ तो गड़बड़ करने लगता है। ओह अच्छा, श्याम कितना ज्यादा शरारती है, देखो तो जरा। <laughs> सोनम सोनम <laughs> खेलना। <laughs> अरे श्याम मत जाओ अकेले, कहाँ पर जा रहे हो तुम? <laughs> सोनम खेली खेली। <laughs> अच्छा श्याम अकेले सोनम के पास जा रहा है, मत जाओ श्याम। और फिर तभी यहाँ राधा भी जाग जाती है। हो अरे वाह, सुबह हो गई, चलो जाती हूँ श्याम को भी उठा देती हूँ। <laughs> लेकिन ये क्या, श्याम तो हमेशा मुझसे पहले जाग जाता है, लेकिन अभी तक कैसे सो रहा है? श्याम श्याम उठो बेटा, उठ जाओ। अरे इस लड़की को क्या हो गया, उठो उठो श्याम। अरे ये क्या माजरा है, ये लड़का तो हिल भी नहीं रहा है। श्याम उठो उठो, चलो हटा के देखती हूँ। अरे अरे ये क्या, श्याम कहाँ पर है? ये तो तकिया है। अरे कहाँ पर गया ये लड़का? श्याम बेटा कहाँ पर हो तुम? अरे ये लड़का कहाँ चला गया? श्याम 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 तुम कहाँ पर हो? तुम्हारी मम्मी तुम्हें बुला रही है, आ जाओ जल्दी। चलो जाकर श्याम के पापा को जगाती हूँ। श्याम के पापा, श्याम के पापा उठिए जल्दी से, श्याम नहीं मिल रहा है, मैंने उसे हर जगह देख लिया। अरे तो उठ ही नहीं रहे, चलो मैं ही जाकर देखती हूँ, कहीं रोड पर तो नहीं चला गया ये लड़का। ये बोलकर राधा वहाँ से जाने लगती है।
अरे क्या बात है राधा, हो लगता है राधा ऐसे ही बुला रही थी, चलो मैं सो जाता हूँ। हो
श्याम, अरे कहाँ पर चला गया ये लड़का? अरे वो देखो, वो रहा, देखो तो जरा। अरे श्याम रुक जाओ रुक जाओ बेटा, कहाँ पर जा रहे हो? यहाँ पर आओ, वापस आ जाओ। <laughs> सोनम सोनम, ई, ई, मम्मी, ही, भागो भागो। अरे अरे श्याम तुम भाग क्यों रहे हो बेटा, रुको रुको मैं आ रही हूँ। अरे लड़का भी ना, रुक जाओ।
और यहाँ से एक ट्रक बहुत ही रफ्तार में आ रही होती है।
अरे श्याम रुक जाओ, ट्रक आ रही है, रुक जाओ बेटा, रुक जाओ, हटो यहाँ से, हटो हटो।
और यहाँ पर राधा का खतरनाक एक्सीडेंट हो जाता है। अरे अरे ये मैंने क्या कर दिया? अरे नहीं, चलो भागता हूँ मैं जल्दी से, यहाँ से भागता हूँ, जल्दी जल्दी करता हूँ।
मम्मी मम्मी मम्मी। अरे अरे ये कैसे हो गया? चलो जल्दी।
अरे ये क्या हो गया? चलो चलो जल्दी चलो, एक्सीडेंट हुआ है।
अरे लगता है बहुत ही बुरा एक्सीडेंट हुआ है, चलो जल्दी।
अरे आखिर ये सब कैसे हुआ, कौन है ये? अरे देखो तो जरा, वो तो भाग गया ट्रक वाला, रुको। अरे नहीं, ये तो बहुत ही बुरा हुआ, इसका खून तो बहुत ही बह गया। अरे नहीं, अरे हाँ मुझे लगता है ये नहीं बची। अरे नहीं, पता नहीं कैसा अपघात है।
अरे हाँ बेचारी, ये तो लगता है इसी गांव की है। हाँ शायद मैं इसे जानती हूँ। अरे देखो देखो, लगता है उसका बेटा है, कितना छोटा है बेचारा। अरे नहीं बेचारी, चलो हमें जल्दी से इसे एम्बुलेंस लेकर जाना चाहिए। वैसे आप लोगों को कुछ आइडिया है क्या ये किसके घर की है?
अरे मुझे लगता है ये कृष्णा की बीवी है। अरे हाँ हाँ, ये तो कृष्णा की बीवी है।
अरे हाँ, ये जरूर राधा है, ये तो राधा है।
और यहाँ से चिंकी, सोनम और चंदा आ रहे होते हैं।
अरे अरे ये क्या मम्मी, देखिए यहाँ पर तो भीड़ लगी है, जल्दी चलिए।
अरे हाँ, वहाँ पर क्या हो रहा है, जल्दी चलो जल्दी चलो, चलकर देखते हैं क्या हुआ है। हटिए।
ये तो राधा आंटी है, राधा आंटी उठिए, राधा आंटी आपको क्या हुआ?
अरे ये सब क्या हो गया? राधा, राधा उठो। अरे ये सब कैसे हुआ? राधा उठ जाओ, जल्दी उठो, उठ जाओ राधा, उठ जाओ। अरे इनका एक्सीडेंट हो गया है, ट्रक वाला भी भाग गया। पता नहीं आजकल किसी इंसान में भी इंसानियत नहीं रह गई है।
अरे हाँ, आजकल तो ये सब कॉमन हो गया है, लोगों को बीच रास्ते से उड़ा देते हैं और भाग जाते हैं। बेचारी औरत, लगता है ये नहीं बची अब।
चुप हो जाइए, अपनी बकवास बंद कर दीजिए। मेरे राधा आंटी को कुछ भी नहीं हुआ है। राधा आंटी उठिए ना, आंखें खोलिए। अरे हाँ राधा आंटी उठ जाइए।
अरे जल्दी करो, कोई जाकर कृष्णा को बुला कर लाओ, जल्दी से जाओ, उसे तो कुछ भी पता नहीं होगा। राधा मेरी सहेली।
चलो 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 चिंकी, चलो चलो जल्दी चलो। अरे हाँ चलो। और यहाँ पर कृष्णा राधा के लिए परेशान हो रहा होता है।
अरे पता नहीं राधा कहाँ चली गई। अरे ये क्या तो सोनम और चिंकी है। अरे आओ बेटा, क्या हुआ तुम्हें पता है क्या राधा कहाँ पर है? मैं उन्हें कब से ढूंढ रहा हूँ।
जल्दी चलो जल्दी चलो, अंकल अंकल अंकल।
अरे बच्चों क्या बात है, तुम सब इतने टेंशन में क्यों हो, जल्दी बताओ।
अरे अंकल, राधा आंटी, राधा आंटी का एक्सीडेंट हो गया है।
अरे क्या ऐसा नहीं हो सकता, जल्दी चलो जल्दी चलो, कहाँ पर है मेरी राधा, जल्दी बताओ।
और यहाँ कुछ समय बाद राधा के अंतिम संस्कार की तैयारी होने लगती है। बहुत अच्छी थी राधा, सही में मैं उसे कैसे भूलूंगी।
बहुत ही भोली थी बेचारी, पता नहीं अच्छे लोगों के साथ ऐसा क्यों होता है।
ये सब कैसे हुआ? मैंने सुना है एक्सीडेंट हो गया था।
आखिर हाँ
हाँ मैंने भी यही सुना है। और यहाँ पर श्याम अपने मम्मी के लिए रो रहा होता है। मम्मी।
राधा तुम मुझे ऐसे छोड़कर नहीं जा सकती हो, मुझे पता है तुम कहीं पर नहीं गई हो, तुम यहीं पर हो। राधा उठ जाओ, उठ जाओ ना मेरी राधा, मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा, उठ जाओ ना। ये सब मेरी गलती है। हाँ, राधा ने मुझे जगाया था लेकिन मैं नहीं उठा। राधा मुझे माफ कर दो प्लीज, राधा मुझे माफ कर देना।
मम्मी राधा आंटी को उठाइए ना, वो क्यों सोई है, जल्दी से उठाइए ना, उन्हें कुछ भी नहीं हुआ है, मुझे पता है। राधा आंटी, राधा आंटी उठ जाइए ना। सोनम बेटा संभालो अपने आप को, अब तुम्हारी राधा आंटी नहीं आएंगी, वो हमेशा के लिए हमें छोड़कर जा चुकी है। उनका और हमारा साथ बस यही तक था। <laughs> राधा वापस आ जाओ। <laughs> मैं किससे बात करूंगी, किसे अपनी सहेली बताऊंगी।
राधा आंटी, आपको क्या हो गया है? उठ जाइए ना।
अरे चंदा, अब क्या होगा, मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा है। शाम को तो देखो वो कितना छोटा बच्चा है अभी, उसका ख्याल कौन रखेगा बताओ तो। कितनी अच्छी थी बेचारी राधा, पता नहीं उसके साथ ऐसा क्यों हुआ। बोलो चंदा, मुझे उसके लिए बहुत ही बुरा लग रहा है, अब हम क्या करेंगे। <laughs> और कृष्णा की हालत तो देखो। अरे नेहा, मुझसे कुछ मत बोलो, मुझे भी कुछ नहीं पता। <laughs> मुझे बस पता है मेरी राधा, मेरी राधा इस दुनिया में नहीं रही।
अरे नीतू, तुम समझ रही हो ना, राधा कितनी भोली भाली औरत थी, लेकिन उसके साथ ऐसा हुआ, कितनी बुरी बात है।
अरे हाँ हाँ, आजकल भले लोगों के साथ ही तो ऐसा होता है, ऊपर वाला उन्हें जल्दी बुला लेता है अपने पास।
मम्मी मम्मी उठो मम्मी, मम्मी।
अरे श्याम रुक जाओ, रुक जाओ बेटा, मत रो। राधा तुम इतनी ढीठ कैसे हो सकती हो? देखो तुम्हारा बेटा रो रहा है, तुम्हें बुला रहा है, प्लीज ना वापस आ जाओ। अरे कृष्णा मेरे दोस्त, संभालो अपने आप को। राधा अब जा चुकी है, वो नहीं आएगी, नहीं उठेगी, प्लीज तुम अपने आप को संभालो। और श्याम को भी, वो कहीं पर भी नहीं गई है, वो हमेशा हमारे दिलों में रहेगी, तुम चिंता मत करो मेरे दोस्त।
और यहाँ पर गैया भी बहुत ज़्यादा दुखी होती है।
अरे कृष्णा, अब रोने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है ना। देखो बच्चों का ये बुरा हाल हो रहा है, चलो अब हमें राधा को लेकर जाना पड़ेगा, अब हमें राधा का अंतिम विदाई करना ही पड़ेगा। चलो अब चलते हैं, देरी मत करो। मुझे माफ कर दो मेरे दोस्त, वो भी मेरी बहन थी। क्या राधा को जाना पड़ेगा यहाँ से? नहीं, मैं उसे कहीं नहीं जाने दूंगा मेरी राधा। अरे अरे कृष्णा संभालो अपने आप को प्लीज मेरे दोस्त, संभालो।
नहीं नहीं, राधा आंटी कहीं पर नहीं जाएंगी, मैं उन्हें कहीं पर भी नहीं ले जाने दूंगी। सब लोग हट जाओ मेरी राधा आंटी के पास से, हटो यहाँ से। मेरी राधा आंटी को कुछ नहीं हुआ है। सोनम, ये लोग राधा आंटी को कहाँ पर लेकर जा रहे हैं? अगर वो चले जाएंगे तो हम किसके पास आएंगे? कौन हमें टेस्टी टेस्टी खाना खिलाएगा?
बच्चों इसका कोई फायदा नहीं है, राधा को लेकर जाना ही पड़ेगा, यही तो होता है आखिर में। सब लोग राधा को आखिरी बार देख लो, अब वो हमेशा के लिए जा रही है हमारे बीच से। राधा मेरा कहा सुना माफ कर देना। हाँ राधा सच में बहुत ही अच्छी इंसान थी, मैंने भी उससे झगड़ा किया, अब मैं पछता रही हूँ कि मैंने आखिर ऐसा क्यों किया। मुझे माफ़ कर दो राधा, अब तुम चैन से सो जाओ, अब तुम्हें कोई भी परेशान नहीं करेगा मेरी प्यारी राधा। मैंने कभी भी अपने ज़िंदगी में नहीं सोचा था कि मैं तुम्हें इस तरह अलविदा बोलूँगा। मुझे माफ़ कर देना राधा, अब तुम सो जाओ चैन की नींद।
नहीं राधा आंटी, उनका मुंह मत बंद करो।
अरे सोनम, सोनम बेटा संभालो अपने आप को, अब कुछ नहीं हो सकता है। <laughs> माफ़ कर देना मुझे राधा, मेरी प्यारी सहेली, मुझे माफ़ कर देना। चलो चलो अब चलते हैं, चलिए चलिए अब चलते हैं, चलो चलो। अरे हाँ चलो चलते हैं।
और यहाँ पर आखिर में सब राधा को लेकर जाने लगते हैं।
चलो चलो चलते हैं, चलो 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 चलते हैं, चलो।
मम्मा मम्मा ही ई मम्मा।
अरे श्याम बेटा संभालो अपने आप को, मैं हूँ, मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगी बेटा।
राधा आंटी रुक जाइए, रुक जाइए। दोस्तों अगर आपको हमारे आगे की कहानी जाननी है तो हमारे चैनल पर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए।